दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने one plus nord के आप phone dailer में किसी भी एप्लीकेशन को छुपाना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास one plus nord का हमारे पास एक ये फ़ोन है और हम अपने इस फ़ोन के डायलर में किसी भी एप्लीकेशन को छुपाना चाहते हैं, यानी कि हाइड करना चाहते हैं, जैसे अपने प्ले स्टोर को या हम अपने काइन मास्टर को या हम अपने व्हाट्सएप को, फेसबुक को, इंस्टाग्राम को, किसी भी एप्लीकेशन को आप अपने phone dailer में यहाँ पर छुपा सकते हैं। और यहाँ पर जब आप कोड डालेंगे तभी आपका वो एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन होगा। जब आप यहाँ पर कोड डालेंगे तो इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में बताएंगे कि आखिरकार वन प्लस के अंदर phone dailer एप्लीकेशन के अंदर किसी भी एप्लीकेशन को कैसे छुपाते हैं और इसके लिए आपको कोई भी दूसरा एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ से आ जाना है आपको बैक। बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के नाम से, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक और सेटिंग मिल जाता है प्राइवेसी पासवर्ड के नाम से, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्राइवेसी फीचर अपडेट, आप इसे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आपको मिल जाता है सेट यूनिफाइड पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपने फ़ोन में आपको अपना यहाँ पर एक प्राइवेसी पासवर्ड आपको सेट करना होता है, तो हम यहाँ पर अपना सेट करेंगे। सेट करने के बाद जैसे कि हम यहाँ पर अपना सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन का लॉक यहाँ पर डाल देते हैं, तो हम यहाँ पर लॉक डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा सेट प्राइवेसी पासवर्ड, तो हम यहाँ पर अपना प्राइवेसी पासवर्ड सेट करते हैं और जो भी आप सेट करना चाहते हैं इस पर क्लिक करके आप चूज़ कर सकते हैं। पैटर्न सेट करना चाहते हैं तो अपना पैटर्न सेट करेंगे, वही आपको यहाँ पर कन्फर्म कर देना है। उसके बाद आ जाएगा आपको देखने को मिलेगा फॉर्मर टीचर्स नेम, आप यहाँ पर जो भी आप डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, ताकि अगर आप भूल जाते हैं अपना यहाँ पर प्राइवेसी पासवर्ड तो इसका आंसर आपको यही देना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, राइट कर देना है, यहाँ पर मिल जाएगा। जब आप यहाँ पर राइट करेंगे तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका प्राइवेसी पासवर्ड सेटिंग ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको मिल जाता है ऐप लॉक और यहाँ पर मिल जाता है हाइड ऐप। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको हाइड ऐप्स पर क्लिक करना है। हाइड ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सारे के सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं। आने के बाद अब यहाँ पर आपको अपने उन एप्लीकेशन को चूज़ करना है जिस एप्लीकेशन को आप छुपाना चाहते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद जैसे कि हमें अपना प्ले स्टोर को छुपाना है, उसके बाद आपको सेटिंग कर देना है। सेटिंग करने के बाद यहाँ पर आपको एक अपना कोड सेट करना होगा, जो मैंने आपको पहले बताया था, जो आपको डायलर में डालना होगा। तो यहाँ पर आपको एक से सोलह अंकों का कोड आपको सेट करना होता है। एग्जाम्पल आपको बताया गया है कि आपको सबसे पहले स्टार यानी कि यहाँ पर आपको हैच लगाना है, जो भी आप कोड डालना चाहते हैं वो आप कोड डालेंगे। फिर से आपको यहाँ पर हैच लगाना है। मैंने यहाँ पर अपना कोड डाल दिया है। फिर से हम हैच लगाएंगे और यहाँ से आपको राइट कर देना है। राइट करने के बाद आपको यहाँ पर डन कर देना है। डन करने के बाद आपका प्ले स्टोर में ये सेटिंग इनेबल हो चुका है। और भी अगर आप छुपाना चाहते हैं जैसे instagram, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अपने हिसाब से हम यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं कि कौन-कौन सा एप्लीकेशन हमें छुपाना है। छुपाने के बाद अब आपको यहाँ पर इनेबल कर दिया है। इनेबल करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करके अपना चेंज भी कर सकते हैं एक्सेस नंबर जो आपने अभी बनाया है और आप चाहते हैं कि वो हम नहीं रखना चाहते हैं, दूसरा आप बनाना चाहते हैं, तो फिर से आप यहाँ पर अपने हिसाब से इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। अगर आप चेंज करना चाहते हैं यहाँ से राइट करेंगे, आपका चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको अपने dailer एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको स्टार लगाना है, यानी कि हैच लगाना है। हैच लगाने के बाद जो भी आपने अपना कोड बनाया हुआ है वो कोड आप यहाँ पर डायल करेंगे। फिर से आपको हैच लगाना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके हिडन ऐप्स यहाँ पर आ चुके हैं और जिस एप्लीकेशन को आपने हाइड किए हैं वो सारे के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल चुके हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा हिडन ऐप्स। तो ऐसे तरीके से आप आसानी से अपने one plus nord के किसी भी फ़ोन में dailer पर एप्लीकेशन को आप छुपा सकते हैं, किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।